प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सबको जय मसीह की। मेरे प्रियो, आप लोगों ने फनी बाबाज ऑफ इंडिया जो वीडियो है मैंने बनाया था वो बहुत पसंद किया, इसलिए मैं इसी वीडियो का पार्ट टू लेके आया हूँ। और आज की वीडियो में हम और भी ऐसे बाबा देखने वाले हैं जो किस तरीके से लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली शुरुआत करते हैं उन्हीं बाबा से जिनका नाम अनिरुद्ध स्लैश बाबी है।
राधे राधे महाराज जी।
हाँ बेटा, राधे राधे।
महाराज जी, मेरा प्रश्न ये है कि सूर्य उदय पहले कहाँ उगता है?
सूर्योदय सबसे पहले हमारे भारत में,
अरे भारत में नहीं बाबी जी, वो पूछ रहा है पूरी दुनिया में सबसे पहले कहाँ पर, किस देश में सूर्य उदय होता है।
भारत में हम आपको बता दें सबसे पहला सूर्योदय कहाँ होता है। हम एक बार गए थे हम्म हम्म इस तरफ ना, किस, हाँ किस तरफ,
हाँ हाँ, कोई मदद कर दो बाबी की।
आसाम के आगे भी कुछ है, उसके आगे क्या है, मणिपुर के आगे क्या है, हम उस तरफ नागालैंड गए थे। हम हम नागालैंड गए थे। नागालैंड भारत की ही धरती है। नागालैंड वहां गए तो सवेरे साढ़े चार बजे देखा तो दिन था,
<laughs> तो बाबी जी नागालैंड गए थे सुबह चारे साढ़े चार साढ़े बोल रहा हूँ, सुबह साढ़े चार बजे उठे और वहाँ दिन था। तो उन्होंने यही सोच लिया कि यहाँ <laughs> तो इधर ही सबसे पहले भारत में सूर्य उदय होता है, सनराइज करता है। कहाँ से आते हैं ये लोग?
कौन है ये लोग?
पौने पाँच बजे, इसलिए उस तरफ सबसे पहला सूर्योदय होता है
महाराज जी, बल्कि गूगल में सर्च करने से बताता है कि जापान में पहले सूर्य उदय होता है।
मैं क्या रोस्ट करूं, ये बच्चे ने ही रोस्ट कर दिया इसको।
ना बेटा,
ना बेटा, क्या आप गूगल से भी ज्यादा ज्ञानी है गुरुजी?
भारत में ही सबसे, इसलिए हम लोगों के यहाँ ये आपने सुना होगा, जहाँ सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना डेरा, वो भारत देश है मेरा।
नहीं, ये सब ज्ञान बाबा जी को देता कौन है?
जहाँ सूरज सबसे पहले आकर डाले अपना घेरा, वो भारत देश है मेरा।
ओ, तो बाबा जी बॉलीवुड गाने सुनते हैं, इसीलिए कहता हूँ ज्यादा बॉलीवुड गाने मत सुना करो, दिमाग सड़ जाएगा इनकी तरह।
वो देखना पड़ेगा किस आधार से बोल रहे हैं। पर हमारे भारत में सुबह साढ़े चार पौने पाँच बजे सूर्योदय होता है पूरब दिशा में, पूर्वी जितना भी ये राज्य है।
नॉर्थ ईस्ट हर जगह पहले सूर्योदय नहीं होता है बाबी जी, अरुणाचल प्रदेश में होता है सबसे पहले सूर्योदय नॉर्थ ईस्ट में। पर कौन समझाए इनको, इनको तो बस राधे राधे बोलना ही आता है और कुछ नहीं आता।
अब यदि अब देखो सूर्योदय तो फिर अमेरिका में भी होता होगा, जापान में भी होता ही होगा, चाइना में भी होता ही होगा, पर वो होता होगा, पर कैसे?
हाँ भाई, जवाब नहीं दे सके बच्चे का तो कुछ भी बोलो, बच्चों को क्या फ़र्क पड़ता है।
उसका टाइमिंग अलग है। अभी जैसे यहाँ रात्रि हो गई ना, तो अभी अमेरिका में दिन होगा, तो अब अमेरिका के लोग कहें कि लो जी अमेरिका में, भारत में तो रात है, सबसे पहले सूर्य हमारे यहाँ आ गए, तो अब इस हिसाब से उनके यहाँ पहले चले गए।
क्या कारीगरी है! इस फनकार ने तो खुदा की कुदरत को ही बदल कर रख दिया।
क्यों भाई? हमारे यहाँ भी रात हो गई, पर अमेरिका में अभी दिन होगा, रसिया में अभी दिन होगा।
अरे गुरुजी, यही तो पूछ रहा था बच्चा कि सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है। आप बात को गोल गोल क्यों घुमा रहे हो? <laughs> सीधा बोल दो ना, मुझे नहीं पता।
हाँ
हमारे पेपर में आंसर में भारत लिखते हैं तो गलत कर देते हैं,
हाँ,
Emotional damage.
क्यों?
पता नहीं।
तो भारत में यही तो है, भारत के लोगों को, अब हम लोगों को तो ये पढ़ दी, लिख दी, वो खुद अज्ञानी थे और अब ज्ञान का होने का दावा कर रहे हैं, अब क्या किया जाए? यही तो विडंबना है भारत की कि सही ज्ञान को भी आज हमारे भारत में जो शिक्षा पद्धति है वो हमारी अपनी पद्धति नहीं है, अंग्रेजों ने जो शिक्षा पद्धति लागू की आज वही चल रही है।
अगर बाबा जी की बातों में चले ना तो ये पेन भी यूज़ करना छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये पेन भी अंग्रेज़ों ने बनाया है। ये कंप्यूटर, ये फ़ोन, लाइट, इलेक्ट्रिसिटी का, बिजली का आविष्कार, फ़ैन का आविष्कार, जो टी शर्ट, पैंट, उसमें जो लगता है जिप चेन, हर एक चीज़ अंग्रेज़ों ने आविष्कार किया है। अगर बाबा जी का बातों में लग जाए ना तो हमको सिर्फ धोती पहन के जंगलों में रहना पड़ेगा।
ठीक है बेटा, खुश रहिए।
धन्यवाद गुरुजी।
धन्यवाद गुरुजी नहीं बेटा, भागो वहां से। ऐसे गुरु आपको खुद तो गड्ढे में गिरेंगे ही और आपको भी गड्ढे में ले गिरेंगे। बाइबल में लिखा है ना, अंधा अंधा को मार्ग दिखाएगा तो दोनों ही गड्ढे में गिरेंगे। और जो अब बाबा जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो अपने हाथों से चमत्कार करते हैं, चलिए देखते हैं।
मुक्तिदाता नित्यानंद देवादिदेव रूप नित्यानंद धन्वन्तरये नित्यानंद दीनोद्धरण नित्यानंद नित्यानंद दिव्य स्वरूप ज्ञान प्रदाता नित्यानंद ज्ञान प्रदाता नित्यानंद जीवन मुक्तिदाता नित्यानंद देवादिदेव नित्यानंद शरणु।
धूलिदर्शनं दुःखनाशनं दुःखनाशनं दुःखनाशनं।
ये लोग गाना गा रहे हैं कि बाबा दुख नाशनम, दुख खत्म कर देंगे। ये बहुत गलत गाना है, मैं एक सही गाना गाता हूँ। <clears throat> बाबा जो है हो तनम, वो बाबा तुम्हारा पैसा ले वथम, और खुद सोने का कुर्सी में बैठतम, और तुम लोग जमीन में बैठतम, तुम लोग का बुद्धि किधर गया थनम।
पाददर्शनं पापनाशनं पापनाशनं पापनाशनं। ललाटदर्शनं दरिद्रनाशनं।
तो बेसिकली बाबा यहाँ पर पाप नाश कर रहे हैं। मैंने लोगों को खड़े खड़े डांस करते देखा है, लेकिन ये पहला इंसान है जो बैठे बैठे डांस कर रहा है। अब जो बाबा हम देखने वाले हैं वो बाबा एक्टर भी है, हीरो भी है, सिंगर भी है, डायरेक्टर भी है। वो है राम रहीम सिंह इंसान। इन्हें आम बाबा समझने की गलती मत कर देना। ये पिक्चर बनाते हैं, डायरेक्ट भी करते हैं, प्रोड्यूसर भी हैं, सिंगर भी हैं, म्यूजिक डायरेक्टर भी हैं, गाने में म्यूजिक भी देते हैं और एक्टिंग भी खुद करते हैं, और साथ में ये क्रिकेट भी खेलते हैं और क्रिकेट में नए नए नियम भी लेके आते हैं।
इतने हमने गेम खेले तो तब कोई आके हम ये कहा करते थे, हम खड़े हो जाते थे और हमारे साथियों को कहते भाग के और हमारे सिर में टक्कर मार, तो कई बार उनको दिन में तारे नजर आ जाते थे और हम खड़े रह जाते थे। अट्ठा वहां क्या होता है कि आप सत्तर गज तक शॉट मारते हो, छक्का है, पर अगर हंड्रेड गज मारते हो तो भी छक्का है। वहां हमने एक नई चीज पैदा की कि अगर सत्तर गज मारते हो तो छक्का है, सौ मारोगे तो अट्ठा है, तो वहां अट्ठा शुरू हो चुका है।
बाबा अपने फिल्मों के गाने भी खुद ही लिखते हैं। एक बार के लिए सोचो, आप कहीं घूमने जा रहे हैं और कोई पुशअप मारता हुआ आपको ऐसे देखे। <laughs> लो चले बाबा अपने पुष्प विमान पर।
पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में।
एंटरटेनमेंट है बट रियलिटी भी है इसमें।
हमारे साथ डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख संत राम रहीम जी हैं। डेरा सच्चा सौदा का पूरा कॉन्सेप्ट क्या?
लोगों से सौदा ये करते हैं, नशाखोरी है, मांसाहार है, वैश्यावर्त, ये आप हमें दे जाओ, ये आप हमें दे जाओ, ये आप हमें दे जाओ, ये गुरु दक्षिणा है हमारी।
लोगों ने बाबा जी को वैश्यावृद्धि का कुछ ज्यादा ही दान दे दिया है। <laughs>
राम रहीम का ताजा वीडियो आया है। ये वीडियो कोर्ट द्वारा दोषी करार दिए जाने के बाद का है। राम रहीम, जिनको यौन शोषण के आरोप में आज सी बी आई की विशेष अदालत की ओर से दोषी करार दिया गया, वो जाकर गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं।
लोगों से सौदा ये करते हैं, नशाखोरी है, मांसाहार है, वैश्यावर्त, वैश्यावर्त, ये आप हमें दे जाओ, ये गुरु दक्षिणा है हमारी।
बाबा जी इंग्लिश गाने भी लिखते हैं, चलिए सुनते हैं उनके गाने।
I forget you never ever, I forget you never ever, without you my life never ever, without you my life never ever, you are mine forever, forever. You are the love Jaja, you are the love Jaja, you are the love Jaja, Jaja. भाग के और हमारे सिर में टक्कर मार, हमारे सिर में टक्कर मार, हमारे सिर में टक्कर मार।
अरे कहना क्या चाहते हो?
ये तो थे राम रहीम, लेकिन अब हम भांडा फोड़ करेंगे साईं बाबा का। साईं बाबा का मुंह से सोने का अंडा निकालने वाला ट्रिक तो आपने देखा ही होगा, यदि नहीं देखा है तो चलिए देखते हैं।
शिवाय शेखराय नमः। परमेश्वराय चंद्रशेखराय नमः। माया
The, the, देख नाटक देख इसके।
गुणसंभवाय शिवताण्डवाय नमः। शिवाय परमेश्वराय चंद्रशेखराय नमः।
ये निकला सोने का अंडा। वैसे अंडा तो कहीं और से निकलता है ना, ये मुंह से कैसे निकाल रहा है? मैं जानता नहीं आप लोगों ने नोटिस किया या नहीं, लेकिन मैंने नोटिस किया। बाबा जी ने अपने लेफ्ट हाथ में पहले से सोने का अंडा छिपा के रखा है। देखिए, ध्यान से देखिए, देखा उस हाथ में है रुमाल के अंदर, और ये अभी जाएगा मुंह के अंदर। देखिए बाबा जी मुंह खोलेंगे, गया मुंह के अंदर सोने का अंडा। रुमाल का काम खत्म, रुमाल नीचे, और अब नाटक करेंगे मुंह से सोने का अंडा निकालने का। <laughs> देखा, अब आपने एक और ट्रिक तो देखा होगा बाबा जी का, हवा से भभूत निकालते हैं और दर्शकों पर, दर्शकों नहीं क्या बोलते, भक्तों को बांटते हैं भभूत। चलिए उसका भी भांडाफोड़ करते हैं। बाबा उठे, चलिए देखते हैं क्या चमत्कार। अच्छा, हवा घुमे, हाथ घुमा रहे हैं और ये बाबा ने निकाला भभूत और दे रहे हैं दर्शकों पर। दर्शकों उसको एकदम क्या कर रहे हैं पता नहीं। और ये दूसरा ट्रिक देखो, फिर से बाबा हवा में हाथ हिला रहे हैं और ये बाबा ने निकाला भभूत और दर्शकों को बांट रहे हैं और दर्शक उसको बड़ी ही भक्ति भावना से स्वीकार कर रहे हैं। चलिए इस वीडियो को दूसरे एंगल से देखते हैं। यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि बाबा आए, भक्त उनको नमन कर रहे हैं, हाथ जोड़ रहे हैं। बाबा का एक आदमी पहले से यहाँ पर, आदमी बोलूँ या औरत, पहले से बैठा हुआ है ग्रुप में। और देखिए, देखा बाबा ने हाथ घुमा के कितने जल्दी से भभूत निकाला और उनका आदमी ने देखो रुमाल दे दिया हाथ पोंछने के लिए ताकि दिखे ना। असल में बाबा इस प्रकार का एक नरम चौक इस्तेमाल करते हैं और वो उसको अपने उंगलियों में दबाते हैं कुछ इस तरीके से। और वो क्या करते हैं, जब हाँ इस तरीके से दबाते हैं और जब वो ऐसा हाथ घुमाते हैं और ऐसा करके उसको चौक को फोड़ के इस तरीके से बांट देते हैं और लोग सोचते हैं ये बाबा का प्रसाद है, क्यों बेवकूफ़ बन रहे हो। यहाँ पर देखो, ये देखो, देखा क्लोजअप में हमको साफ दिखाई दे रहा है, वहाँ पर चौक पहले से ही बाबा ने छिपा के रखा है उंगलियों के बीच में। चालू बनो चालू, गधे मत बनो लोगो, गधे मत बनो, आप लोगों को गधा बना रहे हैं ये लोग। ये देखो अब मसलेंगे चौक को, ये मसल रहे हैं, ये देखो ये मसला और बना दिया पाउडर। अब उसको बांटेंगे भभूत बोल के और लोग देखो पागल बन भी रहे हैं लोग। देखिए शुरुआत में जब बाबा आए, बाबा के इस हाथ में चौक था और देखिए बाबा उसको उंगलियों के बीच में दबाएंगे। देखिए ये राइट हैंड में गया चौक उंगलियों के बीच में कुछ इस तरीके से। अब जब चौक उनके राइट हाथ में आ चुका है, बीच में उंगलियों के बीच में, अब वो हाथ घुमाने का नाटक करेंगे हवा में और उसको चौक को मसलेंगे और ये देखो ये दिया और लोग पागल बन भी रहे हैं। मेरे प्रियो, यहाँ तक कि मैं कहता हूँ कि आप पास्टरों के पास भी मत जाओ, क्योंकि ऐसे बहुत पास्टर हैं जो लोगों से पैसा लेते हैं और लोग उनसे प्रार्थना करवाने जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप पास्टर के पास जाओ प्रार्थना करने के लिए, करवाने के लिए। आप घर में भी प्रार्थना करेंगे, घर में भी बाइबल पढ़ेंगे तो परमेश्वर आपकी प्रार्थना सुनेगा। अगर उसको उत्तर देना ही होगा तो वो सुनेगा, वो उत्तर देगा। अगर मैं प्रचारक हूँ, अगर मेरे पास भी आने का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप आना चाहते हो तो हज़ार रुपये है फीस। <laughs> मजाक कर रहा हूँ। आप घर में ही प्रार्थना करो, कोई पैसा वैसा देने का ज़रूरत नहीं है। पास्टर के पास भी मत जाओ, ये लूटते हैं आपको। माफ़ी चाहता हूँ वीडियो लेट डालने के लिए। मैं आठ दिनों के लिए ट्रेनिंग में गया था हिल साइड में और ट्रेनिंग से वापस आ रहा हूँ, तो इसीलिए मुझे माफ़ करना। अगर मैं सब बाबाओं पे वीडियो बनाऊंगा तो लगभग कम से कम एक दो घंटा या दो तीन दिनों का तो वीडियो बन जाएगा। और हाँ, एक चीज़, अगर आपको क्या लगता है कि साईं बाबा सच है या गलत है, या वो झूठा है या वो सच्चा है, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको क्या लगता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। घर में ही प्रार्थना करना, किसी के पास जाने का ज़रूरत नहीं है, पास्टर के पास भी जाने का ज़रूरत नहीं है प्रार्थना करवाने के लिए, चर्च जाना है। लेकिन मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। जय मसीह की।